नवस्कार खबरों की खबर में आपका स्वागत है पैसे लेकर गिफ्ट्स लेकर सौल लेकर दाडू की बोतल लेकर संसद में सवाल पूछने वाली महुआ मोहित्रा टीमसी की सांसद उनकी मुसीबत खत्म नहीं हो रही एक के बाद एक नई चीजे सामने आ रही है और जैसे जैसे समय बीता जा रहा है वो और गहरे दलदल में धस्ती चली जा रही है भारती जंता पाटी निशिकान दूबे अ दमाव को बढ़ा रहे हैं और महुआ मोहित्रा के साथ जो खड़े होने का दंब भर रहे थे चाहे वो पत्रकार हो नेता हो पॉलिटिकल पाटी हो सब दुम दबा के भाग लिए कोई साथ खड़ा नहीं होना चाहता जैसे जैसे सबूत सामने आ रहे हैं सब अपनी जान आम ही ऐसा हुआ है अब तक जिस पूरे केस की हकीकत है जिस पर किसी का ध्यान नहीं गया गिफ्ट लेकर पैसे लेकर दारू की बोतने लेकर आईफोन लेकर सवाल पूछना यह जो जगन अपराद हुआ है इसको कोई डिनाय नहीं कर रहा महुआ मोहित्रा ने अब तक यह नहीं कहा कि हमने हीरा नंदानी से कोई गिफ्ट नहीं लिए पैसे नहीं लिए टिकट नहीं कटवाए विदेश चात्रा नहीं की अब तक आपने सुना बहानिबाजी हो रही है सबको केजरिवाल सिंड्रोम से सब लोग ग्रसित हो गये हैं कि मोदी से सवाल पूछती थी अढानी का मसला उठाती थी इसलिए टार्गिट किया जा रहा है ना मामला कुछ और बढ़ता चला जा रहा है और आज एक चिथ्ठी आ गई मिनिस्टर असुनी वैस्टनव आईटी मिनिस्टर है वो और उनकी तरब से क्या चिथ्ठी आई है चिथ्ठी निशिकान दूबे को लिखा गया क्यों निशिकान दूबे ने एनाएसे से इसकी जाच की मान्ग कि थी अब ये कer दिया गया कि जनाएसे इसकी जाच कर रही है और सारे खुलासे हो चुके हैं। क्या लिखा गया चिथि में, चिथी ओफिसियल है, इसलिए इसका महत्तो है। बाकिस सारी चीज़े तो आँक के सामने आई गई। क्या लिखा गया चिठी में दैशू रेज़्ट बाई योर लेटर are undoubtedly of grave importance the subject matter of your letter is currently under investigation by committee of ethics लोकसभा साब साब सरकार कह रही है कि जो मसला आपने उठाया है बहुत ही गंभीर है और आगे इस चिठी में मंतराले के तरब से लिखा गया NIC will promptly respond to any instructions in this matter from the लोकसभा सेक्रेटरियट NIC will also extend full cooperation to the committee on ethics in investigation of this matter ली जी बिन के उजाले के तरह साफ हो जाएगा सारी कर्टूते यह जो anti-adani anti-modi-brigade यह जो 81 साल के बुड़े जो और सोरो से प्रसाद खाने वाले यह जो भिगारियों का जो पूरा गैंग है जिसने पैसे की खातिर अपनी इमान बेच दी देश को गिर्वी रख दिया इस तरह के लोगों को एक्सपोज होना बहुत जरूरी है क्योंकि यह तो पूरा नेकसस समझ में आ रहा है हीरा ननारी ने कल इंट्रिवू दे करके बताया था किस तरीके से महुआ मोहित्रा राहूर गांदी और दर्जनों भर एक दर्जन से ज़्यादा सांसद यह आडानी को टार्गट करने के लिए एक हिट जॉब कर रहे थे यह वो व्यक्ति कह रहा है जो इनको घूस दे रहा था जिसको मैडम महुआ मोहित्रा ने बकाइदा अपना लॉग इन पास्वर्ट सब दे दिया था आप इस तरह का काम करेंगे और कहेंगे कि भाम डिमोक्रसी बचाना है ऐसे से लोग डिमोक्रसी बचाएंगे सम्मिधान बचाएंगे जो एक दारू के बोथल के लिए कैसे सांसा दे पचास-पचास हजार रुपे का गटक जाते हैं और सब कुछ उनके हाथ छोड़ देते कि बई पार्लेमेंट में सीधे सवाल तुम ही पूछ लो दुबई से सवाल पूछे जा रहे हैं ये सारी चीजे महेंगा पढ़ने वाला है अपोजीशन के लिए ना सिर्फ महुआ मुच्रा के लिए इसलिए ये सारी चीजे सामने आई है राहूल गांदी भी भाग लिया भी बोलते हैं महुआ मुच्रा का नाम कोई नहीं लेता कुछ पत्रकार मित्र बता रहे थे कि बाइट लेने के लिए जाओ कॉंग्रेसी निताओं से कि महुआ मुच्रा भागते हैं सब लोग भाग रहे हैं टीम्सी तो वैसे ही छोड़ चुकी है टीम्सी भी तो ममता बनल जी ने साफ कह दिया है एथिक्स कमिटी की रिपोर्ट आएगी हम एक्सल लेंगे बाहर करेंगी इसको लेकिन टीम्सी पर भी चल रहा है कुछ-कुछ निसकान दुबे जो औरिजिनल कम्प्लेनेंट है उन्होंने हीट बढ़ा दिया है यहीट इस ओन क्या कहा उन्होंने the question is about the dignity of parliament, security of India and the proportion, corruption and criminality of the LS MP. Whether the NIC mail was opened in Dubai must be answered where the question asked in exchange for money who bore the expenses of travel abroad was permission taken from Lok Sabai Speaker and Ministry of External Affairs to go abroad or not the question is not about Adani degree or theft but about your corruption by misleading the country he said सीधे सीधे सवाल इसका सीधा सीधा जवाब इस देश की जनता जानना चाहती है आपने पैसे लिये या नहीं लिये इसका जवाब दो निसकान दूबे तो Adani इधर उधर की बातें वो नहीं चाहिए आपने सवाल पूछे सवाल पूछने के लिए आपने पैसा काया ये नहीं काया सीधा सीधा बताओ गिफ्ट लिये या नहीं लिये वो दो लाख रुपे तीन लाख रुपे का बैग ये गिफ्ट किसने दिया वो जो हर बार आईफ़ोन जो चेंज हो रहा आपका वो किसने खरीदे किसके पैसे से वो फोन आपके पास आया और सबसे बड़ी बात सीधा सवाल पूछा गया है महुआ मोहित्रा से इधर उधर नहीं यह सारे लोग केद्रिवाल टेकनीक करते हैं पूछा जाएगा भई सराब घुटाल में पैसे खाए की नहीं खाए तो कहेंगे भई पैसा नहीं मिला वहाँ छापा मार लिया वहाँ छापा मार लिया कुछ नहीं मिला संजेसी के घर पे पैसे दिये जा रहे हैं वो गई पैसा मिला नहीं पैसा मिला नहीं तो कोई जुर्म नहीं हुआ यहां तो गिफ्ट भी मिल गया पैसा भी मिल गया देने वाला भी खड़ा हो गया और उसके बाद आपकी पास डिफरेंस क्या लेकिन एक दो सवाल जो निशिकांद दूबी ने जो उठाया है वो बड़ा खतरनाक है यह पूछ रहे हैं कि तुम जो विदेश चात्रा कर रही थी उसको पैसा कौन दिया उसका कौन बिल भर रहा था यह तो बड़ा शर्मनाक है ऐसे देश बचेगा यह बड़ा बड़े बिजनसमेन के दलाल बन करके आप वेपारियों से कैपिटलिस्ट लोगों से पूजी पतियों से अपने विदेश ट्रिप को फिनांस करवाओगे पार्लमेंट की सीड़ पे चरते कैसे हो आत्मा मर गई है और बंगाल की गरीब जनता यह देखो चेहरे अपने सांसतों का यह पैसे खा करके सवाल पूछ रहे हैं यह बहुत गंभीर सवाल है और सिर्फ यह महवा मोहत्रा नहीं इस देश में कोई भी MP अगर किसी धन्ना सेट किसी पूजी पतिक से पैसे लेकर विदेश की यात्रा कर रहा है परिवार को घुमा रहा है वहाँ होटल और आयाशी कर रहा है तो ऐसे लोगों को एक्सपोज करना जरूरी है लेकिन इससे भी गंभीर सवाल एक और है बहुत आप MP हैं आप कहीं विदेश जाते हैं आप मंत्री या पर विदेश जाते हैं या फिर कोई I.S. आपिसर बड़े अधिकारी है अगर आप विदेश यात्रा करते हैं सरकार से परमिशन लेनी पर पर एक बड़ा सवाल पूचा है क्या आप जितनी जितनी बाहर आप बाहर गई क्या आपने लोक सभाय स्पीकर या फर Ministry of External Affairs को इसके बारे में जान कारी दी यह क्या हो रहा है क्या हो रहा है देश में यह पार्लिमेंट पहुंच जाएंगे तो इनको क्या लगता है नियम कानून सब इनके जेब में आ गया आप इस तरीके से हिंदुस यह बिल्कुल सही बात है कि जो इमेल जो दुबई से खोला गया यह नेशनल सेक्यूरिटी का मसला है यह पार्लिमेंट के गरिमा का मसला है ऐसे सांसत को तो सीड़ी पर चलने जन्मांतर के लिए इस तरह के लोगों को बैंक कर देना चाहिए आप यह सारे सवालों को जवाब कौन देगा महवव मुच cuál नहीं देग पत्रकार लोग नहीं देगे यह सीधे सीधे सवाल पूछे गए नए इन सीधे सीधे सवालों का कोई जवाब कोई नहीं देगा उन्होंने सारजुनिक रंग से ट्वीट किया है दूबई का ये ट्वीट देखिए सवाल संसद की गरिमा भारत की सुरक्षा वकतित सांसद की प्रप्राइटी करप्शन और क्रिमिनालिटी का है जवाब देना है की दूबई में एनाइसी मेल खुला की नहीं पैसे के बदले प्रसंद पूछे की नहीं अडानी डिग्री या चोरी का नहीं देश को गुमरह कर आपके भ्रस्टाचार का है डिग्री वाली देश बेचे चंद पैसे के लिए जमीर बेचे ये टूइट है और मैं आपको बतातू इसका कोई जवाब नहीं देगा विपक्ष का कोई बिनेता सामने नहीं आएगा को कोई जो करते कि एथिकल, मुरल, पॉलिटिक्स करने वाला कोई व्यक्ति होता इन आरोप के बाद तो वो स्वेम इस्तिफा दे देता लेकिन आजकल के नेताओं की जो है ने मोटी चमड़ी हो गई है कोई एथिक्स, मुरालिटी सब को ताक पर रख दिया ताक पर नहीं गं क्या हो गया हिंदुस्तान के पॉलिटिकल कल्चर का, एक भाई सावे दिल्ली में, वो आय थे देश से भरस्टचार को मिटाने के लिए, इनका मंत्रे जेल जाता है, इनको हिम्मत नहीं परती, उसको सस्पेंट तक नहीं करता, उसको हटाता तक नहीं है, महीनों तक वो बन कार्मेंट के एथिक्स, सवाल पूछने का, जो पूरा पूरा जो कारपनाली है, उसको ताख पर रख दिया है, सत्ता इनके हाथ में आएगी, देश को बेच देंगे, इन लोगों का काम सावजिक जीवन में होना नहीं चाहिए, लेकिन ये देश भी बड़ा लिंज सरकारों के पूरा फौज है, देखिया आजकल कितने सारे लोग हो गए, डिफेंट करने के लिए इस तरह की चीजों को, आजकल बीजी हैं ये लोग, हम आजके टेर्रिस्ट को डिफेंट करने में, महवा मुत्रा इसलिए छूट गई है, लेकिन जो सबूत सामने आ रहे है, जिस तरह का सिचोशन क्रियेट हो रहा है, ये बिलकुल दिन के उजाले की के तरह साव है, कि महवा मुत्रा को सजा मिलेगी, आप देखते रहे कैप्टिल टीवी, हमारे वीडियों को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, धन्यवाद मुत्ति धर सुपच मुत्रा के लाइक कीजिए, ये र Ś chaîne के लुपध है। मुत्ति अवादिए!